Wonderful SR Creation में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मनसा देवी हरिद्वार। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, अपने ग्रुप में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे वीडियो पा सकें। माता मनसा देवी मंदिर का निर्माण मनी माजरा के महाराजा गोपाल सिंह ने साल 1811 और 1815 के बीच में करवाया था। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर माता सती का मस्तिष्क गिरा था, जिसके बाद इस भव्य मंदिर का निर्माण करवाया गया। कहा जाता है कि भगवान शिव की तीन पुत्रियां हैं, अशोक सुंदरी, ज्योतिमा ज्वालामुखी और वासुकी या मनसा देवी। इनमें से शिव जी की तीसरी पुत्री यानी वासुकी को देवी पार्वती की सौतेली बेटी माना जाता है। कहते हैं कि कार्तिकेय की तरह ही पार्वती ने वासुकी को जन्म नहीं दिया था। कहा जाता है कि मनसा देवी भगवान शिव की मानस पुत्री है, इसलिए उन्हें मनसा कहते हैं। किंतु कई धार्मिक ग्रंथों में इनका जन्म कश्यप के मस्तक से हुआ है, इसलिए मनसा कहा जाता है। मनसा देवी सर्प और कमल पर विराजित दिखाया जाता है। कहा जाता है कि सात नाग उनके रक्षण में सदैव विद्यमान रहते हैं। उनकी गोद में उनका पुत्र आस्तिक विराजमान है। आस्तिक ने ही वासुकी को सर्प यज्ञ से बचाया था। बंगाल के लोक कथाओं के अनुसार सर्पदंश का इलाज मनसा देवी के पास होता है। अधिकतर जगहों पर मनसा देवी के पति का नाम ऋषि जरत्कारु बताया गया है और उनके पुत्र का नाम आस्तिक है, जिसने अपनी माता की कृपा से सर्पों को जन्मेजय के यज्ञ से बचाया था। ऐसा कहा जाता है कि मनसा माता ने भगवान शिव की कठोर तपस्या की और वेदों का ज्ञान और श्री कृष्ण मंत्र प्राप्त किया था।
जो कल्पतरु मंत्र कहलाता है। इसके बाद उन्होंने राजस्थान के पुष्कर में पुनः तप करके श्री कृष्ण के दर्शन प्राप्त किए थे। तभी भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें वरदान दिया कि तीनों लोकों में तुम्हारी पूजा होगी। मनसा देवी की पूजा बंगाल में गंगा दशहरा के दिन होती है, जबकि कहीं-कहीं कृष्ण पक्ष पंचमी को भी देवी की पूजा की जाती है। एक मान्यता के अनुसार पंचमी के दिन घर के आंगन में नागफनी की शाखा पर मनसा देवी की पूजा करने से विष का भय नहीं रह जाता। मनसा देवी की पूजा के बाद ही नाग पूजा होती है। आमतौर पर उनकी पूजा बिना किसी प्रतिमा के होती है। उसकी जगह पेड़ की कोई डाल, मिट्टी का घड़ा या फिर मिट्टी का सांप बनाकर पूजा जाता है। बंगाल के कई मंदिरों में उनका विधिवत पूजन किया जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।